हेलो एवरीवर वेलकम बेक तो मैं चैनल दी तीजियर्मी किचन आज मैं आपको के साथ जो रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वह एक बहुत हेल्दी रेसिपी है जो कि हमारी इम्मुनिटी बूस्ट करने के लिए बहुत हेल्फुल है तो आए जानते हैं कि आज हम क्या बनाने मैं ठीज हो जाहेगा जनर बच्चे कि होते है जनरली को फाली मिल्क मिल्क दी तो यह रएड़ी कुछ नहीं होती है तो इससरह चाहिये कर दोगे च्तुों फेलगा नयुए जो बहुत अच्छा ही मैं इम्मुनिटी बूस्ट्र है तो आहने जानते कि रहतं की बनाते हैं सब्सेसे पहले में यहां पर गैस को व्यां कर रही हूं कि अमने करना क्या है मैं यहां पर data घी लेने वाली हूं है मैं ज़्दा गी नहीं चाहिए थे 0,gr इस दूहरे घी गम हो जाए इसमें है Quest मसालों को एड़ यह रिंगे तो गी तोड़ा जम जाता है कि अभी गी गरम हो गया है हमें बहुत लगादा घी को गरम नहीं करना है otherwise क्या होगा कि वह मसाले जल जाएंगे हमारे घी में मैं हाफ टीजपून अजवाईन डाल रहे हूं और साथ हाफ टीजपून में इसमें हल्दी डाल रहे हूं में नोह स्व対 की सफ़ims नवी है ते में गतता है कि अच्छाव ना जाता है और अजवाइन पिसको अच्छा स्ट दे रहे समय पानिव जैसे आपके बच्चे अगर ड्राइफुट्स खाने को रेडी नहीं होते हैं नहीं खाना पसंद करते हैं तो आप ते कर सकते कि आप बदाम वगर को ग्राइड करके उसका पाउडर भी इसमें मिलांके बच्चों को पिला सकते हैं तो बस हम बेट करते कि हमारे मिल्क में एक पॉइल आजाएं और हमारा मिल्क बिल्कुली पीने को रेडी हो जाएगा आप जरूर इसको फ्राइब करेगा एक बार ऐसे बनाकर कि आपके बच्चे कैसे इसको कैसा पसंद करते हैं क्योंकि आज की जिंगर आज की ताइम पर हल्दी मिल्क हमारे लिए बहुत ही अच्छ मिल्क में बॉइल आ चुका है तो हमारा मिल्क बिल्कुल पीने के लिए रेडी है अगर आपके बच्चे अजवाई नहीं खाते तो आप इसको स्ट्रेंड करके भी निकाल सकते हैं तो देखिए हमारा हल्दी का मिल्क पीने के लिए बिल्कुल तैयार है अगर आपको मेरे रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज मुझे कमेंस करके बताईए और मेरे वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को पी सब्सक्राइब करना ना बूलिए थैंक्स पर वाचिंग मैं व